दरवाज़ा खोलता है और तियान से कहता है, भाई तुम यहाँ हो? तियान हाँफते हुए कहता है, हाय, और तुम इतना स्माइल क्यों कर रहे हो? यांग कहता है, ज़रा अपने आप को देखो तो सही, तुम इतना हाफ क्यों रहे हो? सिर्फ सात फ्लोर ही तो चढ़े हैं तुमने। यांग उसे सोफे पर बैठाता है और कहता है, तुम थक गए होगी, चलो थोड़ा पानी पी लो। उस केन में जूस नहीं बल्कि अल्कोहल होती है। बायून कहते हैं, वह अल्कोहल नहीं पीता। यांग उसे तिरछी नज़रों से देखता है। यांग बायून को कोने में ले जाकर समझाता है, जब दो घूंट अंदर जाती है तभी तो सच बाहर निकलता है। चिंता मत करो, मैं उसे ज़्यादा नहीं पिलाऊंगा। तुम समझ नहीं रहे हो, मेरी बात को ध्यान से सुनो। बायून तियान को कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा होता है। वह सोचता है कि वो खुसफुस क्या बातें कर रहे हैं। यांग कहते हैं, बायून मुझे भूख लग रही है बहुत ज़ोरों की, जाओ मेरे लिए कुछ बनाओ। वह उसे कान में धीरे से कहता है कि थोड़ी देर जाकर बाथरूम में रहो। बायून कहता है, ठीक है, पर तुम मुझसे कुछ अजीबोगरीब बातें मत करना। तियान कहता है, बायून अभी अपनी जॉब से थका आ रहा घर आई है और तुम उसे खाना बनाने के लिए कह रहे हो, तुम खुद नहीं बना सकते क्या? यांग कहता है, चिंता मत करो, वह फ्रिज में कुछ बचा कुचा देख लेगा, उसे बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। और तुम्हारी तरह मैं भी बायोन की बहुत चिंता करता हूँ, तुम्हें मुझे देखकर ऐसा लगता नहीं है क्या? यांग सोफे पर बैठते हुए कहते हैं, तुम्हें बायोन ने बताया नहीं क्या कि मैं उससे कैसे मिला था? तियान कहते हैं, उसने थोड़ा सा ही बताया था कि तुम दोनों हाई स्कूल में मिले थे। यांग कहते हैं, तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है। हाँ, एक्चुअली हम दोनों सेम हाई स्कूल से नहीं है, हम शुरुआत में स्ट्रेंजर्स थे। मुझे अब भी वो दिन याद है। मैंने उस दिन बंक मारा था और एक इलीगल इंटरनेट कैफ़े में आकर गेम खेल रहा था मैं। वहाँ मेरी किसी से लड़ाई हो गई। यांग उस लड़के से कहता है, हे ब्रो, तुम इतनी तेज़ आवाज़ में क्यों बातें कर रहे हो? मुझे माइक में भी तुम्हारी आवाज़ सुनाई दे रही है। यांग थोड़ी देर बाद में कैफ़े से बाहर आता है। वह लड़का अपने दोस्तों से कहता है, यही है वो लड़का। यांग कहता है, मुझे नहीं पता था कि इतने से बात पर वो लड़का गुंडों को बुला लेगा मुझे पिटवाने के लिए। यांग वहां से भागने लगता है। एक गुंडा कहता है, बच्चे तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? यांग कहता है, मुझे कैसे पता होगा? वे लोग यांग को पीट रहे होते हैं। बायोन देखते हैं कि कुछ गुंडे उसके साथ बदतमीजी कर रहे हैं। बायोन पुलिस को फ़ोन लगा देता है और कहते हैं, हेलो पुलिस, कुछ लोग यहाँ गली में लड़ाइयाँ कर रहे हैं। तीन लोग एक स्टूडेंट को घेर कर खड़े हुए हैं। मैं आपको एड्रेस सेंड करता हूँ। तभी एक गुंडा आता है और उसके हाथ से फ़ोन छीन लेता है और कहता है, नालायक बच्चे, हमारे बीच में टांग मत अड़ाओ। बायोन कहता है, पुलिस कभी भी आती होगी, अगर तुम लोगों ने मेरे साथ कुछ भी किया तो उन्हें पता चल जाएगा और तुम्हें जेल जाना पड़ेगा। गुंडे कहते हैं, चलो यहाँ से, पुलिस आ रही है।
और तुम छोटे लड़के, तुम्हारी तो खैर नहीं। यांग कहते, थैंक यू, क्या तुम ठीक हो? बायोन कहते हैं, मैं ठीक हूँ, तुम पुलिस के लिए इंतज़ार करो, मैं घर जाता हूँ। यांग कहते हैं, तुम इतने गीले क्यों हो, तुम्हें ठंड लग जाएगी। बायोन वहाँ से जाने लगता है और कहता है, मैं ठीक हूँ। यांग उसे रोकते हुए कहता है, ए मेरे साथ घर चलो और कपड़े बदलो। मैंने घर जाकर उससे पूछताछ की, तब मुझे पता चला कि उसे किसी ने बाथरूम में टाइट कर दिया था, उसे बांध दिया था और उस पर ठंडा पानी उड़ेल दिया था। वो लड़का और कोई नहीं, हुआंग था। बायोन सर से लेकर पाँव तक गीला था। यांग रोते हुए कहते हैं, तुम्हें पता है उसकी सिचुएशन कितनी ख़राब थी उस वक्त, फिर भी उसने मेरी मदद की। भाई क्या तुम समझ सकते हो मेरी फीलिंग्स बायोन के लिए? यांग बायोन का हाथ होल्ड करता है, आई मीन तियान का हाथ होल्ड करता है। तियान कहता है, मैं समझता हूँ भाई, बायोन थोड़ा सा इंट्रोवर्ट दिखता है पर उसका दिल बहुत बड़ा है। बायोन ये मेलोड्रामा देख रहा होता है और सोचता है, उन दोनों के बीच इतना दोस्ताना कब से हो गया? यांग बातें बनाने में तो बड़ा माहिर है। यांग थोड़ा सा शर्माते हुए कहता है, जब मैं उस टाइम को दोबारा देखता हूँ तो ये शायद तब हुआ था जब बायोन के लिए मेरे दिल में जज्बात जागे थे। बायोन उसे कोसता है और उसका मुंह बंद करके कहता है, ये कुछ ज़्यादा ही बोल रहा है, वह जब पी लेता है तो ऐसी बकवास बातें करता है। यांग कहते हैं, तुम्हें पता नहीं है शायद, पर वो मैं था जब बायोन को मेरी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, तब मैं उसके साथ था। मैं तब भी उसके साथ था जब उसने घर किराए पर लिया था और एक जॉब ढूंढी थी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं डेफिनेटली बायोन की केयर कर सकता हूँ, पर जिसे बायोन पसंद करता है वो इंसान तुम हो। मैं तुमसे इस रिश्ते की भीख मांगता हूँ। यांग केन को पिचकाता है और कहता है, सपने देखना छोड़ दो। यांग कहता है, तियान भैया नहीं माने, कोई बात नहीं, हम बायोन से इसका ओपिनियन पूछ लेते हैं ना। वैसे भी मैं तो हमेशा ही बायोन के साथ रहता हूँ। बायोन, मैंने अभी जो कहा वो सब सच था, है ना? बायोन कहता है, अब तुम चुप भी हो जाओ प्लीज़। तियान यांग को पीछे से होल्ड करता है और उसे बाहर की ओर घसीटने लगता है। यांग कहता है, हे ये तुम क्या कर रहे हो बड़े भैया, क्या तुमने ज़्यादा पी ली है? क्या तुम नशे में ऐसी हरकतें भी करते हो? यांग उसे बाहर की ओर धक्का दे देता है और कमरे से बाहर निकाल देता है। वह तियान की ओर देखता है और अपने घुटनों के बल बैठकर उससे कहता है, तुम उसके साथ अब कभी नहीं रहोगे। बायोन सोचता है, क्या उसने पी रखी है? मैंने उसकी ये साइड कभी नहीं देखी। बायोन कहता है, क्यों नहीं? तियान कहता है, क्योंकि वो डेंजरस है।
क्या पता वो तुम पर अटैक कर दे जब तुम सो रहे हो। बायन कहता है, तुम्हारी बात में पॉइंट तो है, पर मैं क्या ही कर सकता हूँ। तियान कहता है, मैं आज रात यही रहूँगा। बायोन कहता है, आज तो तुम रह जाओगे, फिर क्या करोगे? तियान कहता है तो मैं तुम्हें हमेशा घर ले जाऊँगा। बायोन कहता है, तुम्हारा आइडिया बुरा तो नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर जब तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड होगी तब मैं कहाँ रहूँगा? तियान कहते हैं, तब तुम, मैं पहले उसे घर लाऊंगा और फिर तुम्हें। बायोन ये सुनकर सोचता है, साला मेरा तो कोई चांस ही नहीं है, मतलब कोई जिसे अपने से अलग जेंडर के लोग पसंद हो वो सडनली गे कैसे बन सकता है? ये अजीब नहीं हो जाएगा? एक भाई हमेशा एक भाई ही रहने वाला है, पर जब तक उसे गर्लफ्रेंड नहीं मिलती मैं उसके साथ रह सकता हूँ। तियान कहता है, तुम नहीं चाहते कि मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन जाऊँ? बायोन कहता है, ये तुम कैसे बकवास कर रहे हो? यांग सोचता है, मुझे नहीं पता था तियान इतना डायरेक्ट है, शराब सच में कमाल की चीज़ होती है यार। तियान कहता है, लेकिन तुमने मुझे कभी सोचने का मौका ही नहीं दिया। तुम्हारे कन्फ्यूज करने के बाद मैं होपलेस महसूस कर रहा था। तुम मेरे प्रति इतना वॉयलेंट भी हो, क्या तुम किसी जिसे तुम लाइक करते हो उसे ऐसे ट्रीट करते हो? मुझे याद है तिंग ने जब मुझे पहली बार प्रपोज किया था तो मैंने उसे रिजेक्ट कर दिया था, पर मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि वो मेरे पीछे एक साल तक भागे। मेरा कॉलेज टाइम पर प्यार में पड़ने का तो कोई इरादा था ही नहीं। मैंने सोचा नहीं था कि वो इतनी होपफुल रहेगी। हालांकि उसने मुझसे एक प्रॉमिस किया था। वो सच में कमाल की बंदी थी यार। बायोन उसके मुंह से ऐसी उलझुल बातें सुनकर उसका मुंह बंद कर देता है और कहता है, मुझे ये जानने का बिल्कुल भी शौक नहीं है कि तुम दोनों के बीच में क्या हुआ था। तुम मेरे बारे में बात करो ना, उसकी बात क्यों कर रहे हो? तियान कहता है, चलो एक शर्त लगाते हैं। बायोन कहता है, कैसी शर्त? मेरे 1600 सब्सक्राइबर करवाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप रोज़ मेरी वीडियोस देखते हैं और फिर भी आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन हमेशा मिल सके। और आप चाहें तो मुझे ज्वाइन करके मेंबरशिप भी खरीद सकते हैं, इससे आपको वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी। तियान कहता है, मैं तुम्हें तीन महीने की मोहलत देता हूँ, अगर तुम मेरी फीलिंग्स तुम्हारे प्रति चेंज करवा पाए तो मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन के रहूँगा, और अगर तीन महीने बाद मैं तुम्हारे लिए कुछ भी फील नहीं करता हूँ तो तुम मेरे अच्छे भाई बनकर रहोगे। क्या ख्याल है? बायो सोचता है, ये अपना माइंड बदलेगा क्या कभी? वैसे भी इसने पी रखी है। तियान कहता है, तुम्हें मुझ में भरोसा नहीं है ना, इधर आओ, मेरा फ़ोन लो और उसमें रिकॉर्ड करो। तियान रिकॉर्ड करता है, मैं तियान आज एक शर्त लगाता हूँ कि अगर तीन महीनों के भीतर मुझे बायोन में इंटरेस्ट आ गया तो मैं उसके साथ रिलेशनशिप सेट करूँगा, और अगर मुझे उसमें इंटरेस्ट नहीं आया तो वो मेरा भाई बनकर रहेगा।
वह मुझसे भाग नहीं सकेगा, मुझे ब्लॉक नहीं कर सकेगा और उसे स्मोक करना भी बंद करना होगा। बायुन कहते हैं, ये लास्ट में तुमने क्या शर्तें लगाई है? तियान कहते हैं, एक और शर्त, तुम अपने बालों को काला डाई करोगे। टेटू तो हालांकि रिमूव करवा नहीं सकते तुम। कमरे के बाहर बैठा हुआ सोच रहा होता है, आजकल काफ़ी सर्दी पड़ने लग गई है। वो दोनों कब से बात कर रहे हैं और अभी तक उनकी बातें ख़त्म भी नहीं हुई है। पर एक मैं हूँ जो अंदर भी नहीं जा सकता, मैं उनको इंटरप्ट नहीं करना चाहता। एपिसोड देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।